इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे यहाँ पे कि कल मार्केट का बिहेवियर कैसा रह सकता है और कौन से इंपॉर्टेंट लेवल है मार्केट के लिए जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह कामकाज करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, समझेंगे यहाँ पे कि निफ्टी का ऑप्शन चेन डाटा कैसा बना हुआ है और साथ ही साथ अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे कल से जो नई सीरीज स्टार्ट हो रही है उसमें मार्केट का बिहेवियर कैसा रह सकता है। बट उससे पहले बात करते हैं मार्केट एट 11 के वीडियो की। मार्केट एट 11 के वीडियो में मैंने आपको क्लियरली समझाया था कि मार्केट थोड़ा सा एक कंसोलिडेशन में ही रहेगा। ये पर्टिकुलर रेंज मैंने आपको मार्क करके दी थी, एग्जैक्टली निफ्टी ने उसी रेंज को ही यहाँ पे फॉलो किया है। अगर आप देखोगे तो ये जो ट्रेंड लाइन थी इसको हम सही कर देते हैं, हाँ ठीक है, ये ट्रेंड लाइन थी जो कि डाउनवर्ड ट्रेंड लाइन थी, जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है निफ्टी। जब तक ये क्रॉस नहीं करता तब तक आपको कोई बाइंग के बारे में नहीं सोचना चाहिए। तो आप देख रहे हो खुला, खुलने के बाद नीचे गया, एग्जैक्टली इसने सपोर्ट लिया। यही पर्टिकुलर बाइंग लेवल था जहाँ पे मैंने आपको सजेशन दिया था कि 17,950 पे आप एक बार बाय करके काम कर सकते हो। 17,000 के ऊपर की एक्सपायरी एक्सपेक्टेशंस रहेगी तो आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है। यहाँ से ये रिकवरी आई, एग्जैक्टली इसने सेम रेजिस्टेंस फेस किया जो डाउनवर्ड ट्रेंड लाइन थी, वहाँ से ये गिरा 50 पॉइंट के करीब और फिर फाइनली 17,000 के ऊपर एक्सपायरी हो गई। ठीक है, बिकॉज मार्केट के पास कोई डायरेक्शन नहीं है, कोई पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन नहीं है रिगार्डिंग यूएस मार्केट कैसा ट्रेड करने वाला है आज रात में, तो इसलिए हमारा मार्केट कह सकते हैं एक लोअर लेवल पे कंसोलिडेशन कर रहा है। ठीक है, वहीं अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी में आप देख सकते हो सेम यही लेवल था, बट इसने इस लेवल को ब्रेक करके ऑलमोस्ट अपने इस लो के पास तक चला गया था। उसके बाद रिकवरी आई अराउंड आपका 38,850 तक की, फिर दोबारा गिरावट आई। तो कह सकते हैं हमारा मार्केट तैयार है आइदर बड़ा ब्रेकडाउन के लिए या फिर यहाँ पे स्ट्रॉन्ग अपसाइड मूव करने के लिए। अब ये सब कुछ डिपेंड करेगा किस चीज़ पे, यूएस इन्फ्लेशन डाटा आने के बाद यूएस मार्केट कैसा बिहेव करता है। ठीक है, ये इम्पॉर्टेंट रहेगा। अब आज के मार्केट में कुछ ज़्यादा समझाने के लिए नहीं है, बट फिर भी मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट लर्निंग पॉइंट समझाने की कोशिश करूँगा जो आपके काम आएंगे। ठीक है, सबसे पहले हम यहाँ पे ऑप्शन चेन डाटा देख लेते हैं। ऑप्शन चेन डाटा में अगर देखोगे तो 20 अक्टूबर की एक्सपायरी है, 17,000 की पुट पे करीब 43 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, कॉल पे भी करीब 39 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। अब जाहिर सी बात है कि ये पुट राइटर्स को लग रहा है कि मार्केट बाउंस करेगा, इसीलिए यहाँ पे 43 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। ऊपर की तरफ बढ़ते हैं तो 17,200 पे करीब करीब 31 लाख का ओपन इंटरेस्ट है और पुट पे करीब करीब ऑलमोस्ट 5 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। अब कहने की चीज़ पता है क्या है, कि जब तक सत्रह दो सौ हम नहीं निकालते तब तक थोड़ा सा हम नेगेटिव ही रहेंगे, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। 16,950 के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट किए तो हम बियरिशनेस ज़्यादा दिखाएंगे, ये पॉइंट आपको क्लियरली ध्यान में रखना है। और ऑप्शन चेन डाटा में कोई ज़्यादा बड़ा डाटा नहीं है जिसको हम रीड कर सकें, तो चलते हैं जल्दी से चार्ट पे, ठीक है। चार्ट पे चलने से पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बताऊंगा यूएस मार्केट के बारे में, ताकि आपको थोड़ी सी चीज़ें और अंडरस्टैंड आए। लेवल्स एज it is हमने मार्क कर रखे हैं मॉर्निंग में, यही लेवल हमारे काम के हैं, इन लेवल्स को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब देखो, ठीक है, अगर आप निफ्टी का चार्ट देखोगे तो same as it is chart है, जाहिर सी बात है जैसे ही आप इस लेवल के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट करोगे जो कि है 17,200, आप पॉजिटिव होते हुए दिखाई दोगे, ठीक है। और अगर आप 16,950 के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट किए तो आप नेगेटिव हो, फिर आप 16,750 तक भी गिर सकते हो। ये पॉइंट आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है, यानी इस लेवल के ऊपर आपको बाय करके काम करना है, इस लेवल के नीचे आपको सेल करके काम करना है, इस लेवल के अंदर आपको कुछ नहीं करना है। ये चीज़ समझ लीजिए। अगर आप करते हो और आपको प्रॉफिट मिल जाता है तो आप उस प्रॉफिट को लेके निकल जाइए, अदरवाइज़ मार्केट इसी तरीके की वॉलेटिलिटी में आपको फंसा के रखेगा और आप थोड़ा बहुत लॉस कर सकते हो। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी को भी देख लेते हैं। तो बैंक निफ्टी के लिए देखो, बैंक निफ्टी के लिए थोड़े से मैं लेवल दोबारा से मार्क कर देता हूँ, 15 मिनट का टाइम फ्रेम यहाँ पे लगाता हूँ, ठीक है। अब आप देखो यहाँ पे बैंक निफ्टी में हो क्या रहा है। ये पर्टिकुलर लेवल था, एग्जैक्टली आज भी इसने इसी लेवल के आसपास सपोर्ट लेने की कोशिश करी है। फिर ये एक गैप है जो इसको फिल कर सकता है अगर ये नीचे की तरफ नेगेटिव होता है। ऊपर बाइंग के लिए हमारे पास जो लेवल है वो है आपका 39,200 के ऊपर अगर बैंक निफ्टी निकलता है। इवन आप इस लेवल को चाहो तो आप इस लेवल को 39,300 भी कर सकते हो। 39,300 के ऊपर सस्टेन करने लगता है तो फिर हमारे पास जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो होगा 39,600 और उसके बाद होगा 40,000 का। अब ये चैनल के अंदर, ये जो चैनल है ना, इस चैनल के अंदर क्या हो रहा है कि बैंक निफ्टी बहुत ही काफ़ी दिनों से कामकाज कर रहा है, इस चैनल के बाहर नहीं निकल पा रहा है। अब इतना लंबा कंसोलिडेशन, जाहिर सी बात है कि या तो आपको एक बड़ा ब्रेकडाउन मिलने वाला है या फिर एक बड़ा ब्रेकआउट मिलने वाला है। ब्रेकआउट बड़ा मिलेगा तो आपको ऊपर 40,500 तक के बैंक निफ्टी में टारगेट मिलेंगे, और अगर ब्रेकडाउन मिलता है तो नीचे फिर आपके पास जो टारगेट है वो आप क्लियरली देख सकते हो, वो ये आपके पास टारगेट खुला हुआ है जो कि है 37,400 तक का, ठीक है। इतना समझ में आ गया आपको। अब चलते हैं यूएस मार्केट के चार्ट पे और डाउ चार्ट और नैस्डैक चार्ट को थोड़ा सा एनालिसिस करते हैं और समझते हैं कि उसमें क्या होने वाला है।
अब देखो, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ अगर आप देखोगे, डे चार्ट लगाया मैंने। अब आप यहाँ पे देखो पिछले पाँच दिन से क्या हो रहा है, एक पर्टिकुलर रेंज के अंदर डाउ जोन्स काम करने की कोशिश कर रहा है। एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन। इसका मतलब क्या है कि आज यूएस इन्फ्लेशन डाटा आने के बाद यहाँ पे या तो एक बड़ा ब्रेकआउट मिलेगा या फिर बड़ा ब्रेकडाउन मिलेगा, ठीक है। अब आपको फोकस किस चीज़ पे रखना है वो चीज़ मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मान लीजिए यूएस इन्फ्लेशन डाटा आता है और मार्केट पॉजिटिव बिहेव करता है। अगर मार्केट पॉजिटिव बिहेव करता है तो डेफिनेटली आपको लॉन्ग साइड पे बैठना चाहिए दो तीन ट्रेडिंग सेशन। यानी इसका मतलब क्या है कि अगर मान लीजिए ये पॉजिटिव बिहेव करता है और कल हमारा निफ्टी सत्रह हज़ार दो सौ, सत्रह तीन सौ पे मिलता है, तो वहाँ से आपको एक लॉन्ग पोजीशन क्रिएट करनी चाहिए, क्योंकि ये ब्रेकआउट होगा तो ये ब्रेकआउट एटलीस्ट दो तीन दिन की तेज़ी ज़रूर दिखाएगा, ठीक है। दूसरी चीज़ है लोअर लेवल पे सस्टेन कर रहा है, इसका मतलब क्या है कि अगर पॉजिटिव मूवमेंट आया तो ऑलरेडी यूएस मार्केट ओवरसोल्ड है, काफ़ी ज़्यादा गिरे हुए हैं, तो यहाँ से छः सात आठ दस परसेंट तक का भी बाउंस बैक ईजिली आ सकता है। ये पॉइंट आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे आपको समझाऊँ ना तो चार्ट पे कुछ नहीं है, लेकिन अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आप मंथली डाटे में डाटा में देखो, सितंबर मंथ में साढ़े आठ परसेंट गिरा था, अगस्त मंथ में भी चार परसेंट गिरा था, इस मंथ में करीब कह सकते हैं हम दो परसेंट ऊपर है। बट इससे ज़्यादा प्रॉब्लम, डाउ से ज़्यादा प्रॉब्लम किसमें है, नैस्डैक में। तो आप नैस्डैक को देखोगे तो नैस्डैक का आप देखो हिस्टोरिकली में अगर आप जाते हो तो मंथली में आप देखो यहाँ पे करीब साढ़े नौ परसेंट, साढ़े पाँच परसेंट, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट देखा जाए तो करीब पंद्रह और एक परसेंट, ये सोलह परसेंट डाउन है अगस्त, सितंबर और अक्टूबर टिल को हम मान लेते हैं। सोलह परसेंट डाउन है, इसका मतलब क्या है, ऑलरेडी ओवर सोल्ड है, समझ रहे हैं आप, ऑलरेडी ओवर सोल्ड है। तो थोड़े से भी पॉजिटिविटी आई यूएस इन्फ्लेशन डाटा में या फिर एक्सपेक्टेशन से कम आई या फिर एक्सपेक्टेशन के मुताबिक आई, तो फिर आपको एक स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक देखने को मिल रहा है, मिलना चाहिए यहाँ पे। जैसे जुलाई के मंथ में बारह परसेंट का देखने को मिला था, तो एक्सपेक्टेशंस यही है कि आठ से दस परसेंट का मूवमेंट आ सकता है। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि जिस साइड आज यूएस मार्केट आपको मूव करते हुए दिखाई दे, आइदर अप साइड और डाउन साइड, उस साइड आपको हमारे मार्केट में प्ले करना चाहिए। ये पॉइंट आपको क्लियरली ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अभी तो खैर अगर करेंटली सिचुएशन देखें तो दिख रहा है कि थोड़ा सा पॉजिटिव ही है, क्योंकि अगर आप डाउ फ्यूचर को देखोगे तो ये ऑलमोस्ट डे लो से रिकवर होके, आप देख रहे हो ये डे लो से उनतीस हज़ार एक सौ पैंसठ का लो बनाया था, उसके बाद ये ऑलमोस्ट डे हाई के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। तो इंडिकेशन दिख रहे हैं थोड़ा सा पॉजिटिवनेस के। अगर ये यहाँ से मूवमेंट आता है तो दो तीन परसेंट का मूवमेंट डेफिनेटली यहाँ पे बन सकता है और फिर हमारा मार्केट भी निफ्टी अराउंड सत्रह हज़ार पाँच सौ, सत्रह हज़ार सात सौ तक ईजिली जा सकता है। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। अब हमारे मार्केट के लिए लेटर सपोज अगर पॉजिटिव आता है तो <clears throat> तो डे चार्ट पे आप देखो क्या हो रहा है यहाँ पे। अगर let us suppose US market positive behaviour करता है ना, तो हम किस लेवल तक जा सकते हैं, हम अराउंड इस लेवल तक जा सकते हैं, जो कि ये 17,925 का, ठीक है। 17,750 से लेके 17,925 तक हम जा सकते हैं अगले वीक में, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर बाउंस आएगा तो वो स्ट्रॉन्ग बाउंस होगा यूएस मार्केट में, और अगर यूएस मार्केट अच्छा करेंगे तो हमारा मार्केट तो वैसे ही अच्छा कर रहा है, तो फिर यहाँ पे क्या होगा, धीरे-धीरे अपसाइड का ही trend बनता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। और बाकी देखते हैं क्या होता है, कल पता चलेगा मार्केट गैप डाउन खुलता है गैप अप खुलता है, क्योंकि हम सिर्फ एक्सपेक्टेशंस कर सकते हैं और एक्सपेक्टेशन के हिसाब से ही ट्रेड कर सकते हैं। बड़ा गैप अप और गैप डाउन में आपको price action देखने को मिले, देखना पड़ेगा, और अगर वो price action आपका पॉजिटिव बनता है तो आप पॉजिटिव साइड पे ट्रेड करिए, नेगेटिव बनता है तो नेगेटिव साइड पे ट्रेड करिए। बाकी ऐसा कुछ मार्केट में खास फिलहाल ऐसी कोई कंडीशन नहीं है जिसको आपको एक डीपली एक्सप्लेन किया जाए। बस जो चीज़ थी वो मैंने आपको मार्केट एट 11 के वीडियो में क्लियरली समझा दी थी, ठीक है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।